नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि date of birth में अगर चेंज है तो उसे कैसे ठीक करना है, क्या-क्या स्टेप्स फॉलो होते हैं। मैं कंप्लीट जानकारी आपको इस विषय में देने वाला हूं कि date of birth का चेंज कैसे होगा, ऑनलाइन कैसे होगा, ऑफलाइन कैसे होगा, दोनों तरह से बताऊंगा। तो सबसे पहले ये समझ लेना है कि ऑनलाइन के अंदर किनको ऑप्शन ये मिला हुआ है। ध्यान से सुनिए, अगर आप लॉगिन कर पा रहे हैं तभी आप ऑनलाइन में करेक्शन रिक्वेस्ट लगा सकते हैं। अगर आपके आधार कार्ड कनेक्टेड नहीं है, अगर आपके आधार कार्ड में date of birth match नहीं हो रही है तो आप ऑनलाइन सर्विस का फ़ायदा नहीं ले सकते हैं। लेकिन आपको ये वीडियो कंप्लीट देखनी है क्योंकि इसी वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर ऑफलाइन करना है तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या-क्या डिटेल्स आपको लगानी पड़ेगी। तो पहले मैं ऑनलाइन वाला बता रहा हूँ। मैनेज में जाएंगे, आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे, बेसिक डिटेल और जॉइंट डिक्लेरेशन। बेसिक डिटेल वाला ऑप्शन बहुत ही जल्दी गायब हो जाएगा क्योंकि अब इसका कोई यूज़ नहीं बचा है। तो बेसिक डिटेल पे आपको नहीं जाना है, आपको जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पे जाना है। फिर आपकी जो कंपनियां आएंगी उसमें से जो प्रेजेंट कंपनी है वो आपको सिलेक्ट करनी है, गेट डिटेल करना है। गेट डिटेल करने पे आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स नज़र आ जाएगी। अब देखो, जो आपकी date of birth है ना, वो date of birth आपकी दो तरह से हो सकता है। आप जब लॉगिन कर पा रहे हैं तो आपने अब ये हुआ ये है कि आपने कोई ना कोई अपना मेजर करेक्शन करा लिया है या फिर आपने एक दो दिन का चेंज कराया है। तो दो तरह की करेक्शन हो गई, मेजर करेक्शन और माइनर करेक्शन। अब ये मेजर और माइनर करेक्शन को कैसे समझना है, इसको समझने के लिए जो SOP दिया हुआ है, SOP मतलब है कि जो एक कानून बनाया गया है कि भाई कोई करेक्शन होगी तो किस नियम के आधार पे होगी। तो इस नियम के आधार के अंदर में हमें बताया गया है कि हम दो तरह से करेक्शन को बांटते हैं, मेजर करेक्शन और माइनर करेक्शन। मैंने अपनी वीडियो में बताया कि नेम में मेजर और माइनर क्या होगा। इसी तरह से आपको date of birth के अंदर भी मेजर और माइनर वाली बात आती है। तो date of birth की मेजर और माइनर की बात क्या है, सबसे पहली चीज़ ये है कि मेजर उसको मानेंगे अगर वो तीन साल से ज़्यादा होगी, और अगर तीन साल या उससे कम की होगी, अंतर जो है तीन साल से कम का है या तीन साल के बराबर है तो हम माइनर मानेंगे, अंतर तीन साल से ज़्यादा का है तो हम मेजर मानेंगे। इतनी चीज़ आपको क्लियर हो गई। अगला पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। अगला पॉइंट है कि पीएफ ऑफिस ने एक सर्कुलर जारी किया और सर्कुलर जारी करके ये कहा है कि देखो, हम आधार कार्ड को डॉक्यूमेंट के तौर पे, डॉक्यूमेंट प्रूफ के तौर पे नहीं मानेंगे, हम date of birth proof के तौर पे आधार कार्ड को नहीं मानेंगे। ये चीज़ आपको आगे समझ आएगी मैं क्यों बता रहा हूँ। तो इतना समझ लो कि अगर आपकी date of birth correction करनी है तो आप उसमें एविडेंस के तौर पे अपना आधार कार्ड इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ पीएफ संस्था ने अलग से बताई है। ऐसा अलग से उन्हें बताना इसलिए पड़ा क्योंकि जब उन्होंने कहा कि SOP हम जारी कर रहे हैं date of birth correction के लिए, तो उन्होंने लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट जारी किए थे कि किन किन से किन किन डॉक्यूमेंट के बेस पे हम यहाँ पे किसी की date of birth में करेक्शन करने वाले हैं। तो इस लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट के अंदर में इन्होंने, आप देखेंगे पॉइंट नंबर पाँच पे यहाँ पे आधार कार्ड भी लिखा था। तो पॉइंट नंबर पाँच में आधार कार्ड इन्होंने मेंशन कर दिया, जिसको आगे आधार कार्ड सेंटर वालों ने मना कर दिया कि भाई आधार कार्ड किसी की जन्म तिथि का प्रूफ नहीं है। तो अब आपको ये समझना है कि भाई अगर किसी का तीन साल या तीन साल से कम का अंतर है तो उसको लगाने हैं सिर्फ दो डॉक्यूमेंट, उस और अगर तीन साल से ज़्यादा का अंतर है तो उसको तीन डॉक्यूमेंट लगाने हैं। तो वो तीन डॉक्यूमेंट और दो डॉक्यूमेंट क्या हो सकते हैं वो आपको इन दस डॉक्यूमेंट में से फाइंड आउट करना है, जिसमें से एक आधार कार्ड निकल गया तो अब आपके पास सिर्फ नौ डॉक्यूमेंट बचे हैं। नौ डॉक्यूमेंट में से आपको तीन डॉक्यूमेंट अरेंज करने पड़ेंगे। अगर अंतर तीन साल से ज़्यादा का है और तीन साल से कम का अंतर है तो सिर्फ आपको दो डॉक्यूमेंट लगाने हैं, जिसके अंदर आधार कार्ड अब इनवैलिड हो चुका है तो आधार कार्ड नहीं लगेगा। तो मैं आपको समझाता हूँ कि इसमें कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट होते हैं जो आपके लिए ज़्यादा ईजिली आपको उपलब्ध हो जाएंगे। तो सबसे आसान जो आपको उपलब्ध होता है वो होता है आपका पैन कार्ड। दूसरा सबसे आसान जो डॉक्यूमेंट होता है वो होता है आपका जो दसवीं का सर्टिफिकेट होता है वो होता है। तो यहाँ पे दसवीं के सर्टिफिकेट को यहाँ पे अगर ध्यान से देखा जाए तो इस जगह पे लिखा हुआ है पॉइंट नंबर दो के अंदर, जहाँ पे लिखा गया है कि मार्कशीट और ये जो स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है, ये सब चीज़ें, टीसी, यहाँ पे ऐसा होना चाहिए कि वहाँ आपका नेम और आपका date of birth लिखा होना चाहिए। बर्थ सर्टिफिकेट है तो वो भी चलेगा, ठीक है जी। मेडिकल सर्टिफिकेट भी आप बनवा सकते हैं सिविल सर्जन से। तो ये सभी पॉइंट्स काम के नहीं हैं। आपके लिए जो मेन पॉइंट काम का है वो है कि आप आधार तो भूल जाओ, आधार तो आपका होना चाहिए, आधार में डेट तो आपके सेम होनी चाहिए, लेकिन जो आपको कहा गया है कि आप दो डॉक्यूमेंट लगाओ या तीन डॉक्यूमेंट लगाओ, उसमें आप आधार कार्ड की गिनती नहीं कर सकते हैं। आधार कार्ड के अलावा, आधार कार्ड तो लगाना ही लगाना है, उसके अलावा आपको तीन डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे। अगर आपकी मेजर करेक्शन होती है और अगर माइनर करेक्शन होती है तो दो डॉक्यूमेंट चाहिए। समझ आ गया? अब मैं आपको ये प्रैक्टिकल काम करके दिखा देता हूँ। हम कहाँ जाएंगे? हम जाएंगे वेबसाइट के ऊपर। वेबसाइट के ऊपर अगर हम यहाँ पे नीचे जाते हैं तो हमें यहाँ नज़र आ रहा है कि हमारी date of birth लिखी हुई है। date of birth में मान लो कि मैं यहाँ पे अंतर करता हूँ, अगर मैं मान लो ये 84 होगा अगर, तो मैं यहाँ पे मान लो 88 कर देता हूँ। अंतर कितना हो गया? चार साल का अंतर हो गया। अब चार साल के अंतर में अगर हम नीचे जा रहे हैं, देखना नेशनैलिटी में नॉट अवेलेबल है, जहाँ अगर कहीं नॉट अवेलेबल है तो वहाँ आपको चीज़ मेंशन करनी होगी। ये मेंशन कर दिया मैंने, फिर मैंने ओके कर दिया, फिर मैंने प्रोसीड कर दिया। प्रोसीड करने के बाद मुझे यहाँ पे डॉक्यूमेंट कह रहा है। अब डॉक्यूमेंट ध्यान से समझिएगा, डॉक्यूमेंट यहाँ पे वही डॉक्यूमेंट्स बताए जा रहे हैं जो कि आपको यहाँ SOP के अंदर बताए गए थे, ठीक है। तो आपके सहायता के लिए इन्होंने ये किया है कि जो डॉक्यूमेंट वैलिड होता है वो डॉक्यूमेंट यहाँ रखा गया है। पैन कार्ड की जगह ई पैन भी लगाया गया है। मान लो आपने ऑनलाइन पैन कार्ड बना लिया और वो डाउनलोड कर लिया तो वो भी आप यहाँ लगा सकते हैं, वो चलेगा। एसएससी का सर्टिफिकेट, मार्कशीट सर्टिफिकेट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट से कोई सर्टिफिकेट मिल रहा है, इस तरह के सर्टिफिकेट, और इसके साथ में लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट दिए हुए हैं जो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो आप मान लो कि आपने एक जगह बर्थ सर्टिफिकेट लगा लिया तो अगले डॉक्यूमेंट में आपको वो बर्थ सर्टिफिकेट वाला नहीं आएगा ऑप्शन, अगले वाले में मान लो पैन कार्ड लगा लिया, उससे अगले वाले में मान लो और कुछ आपका डॉक्यूमेंट है वो आपने लगा लिया। ये तीनों डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर देंगे। इसको अपलोड करने के बाद ये रिक्वेस्ट जाएगी एम्प्लॉयर के पास, एम्प्लॉयर इसे कर देगा, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ 90% लोगों की जो ये प्रोसेस को ऑनलाइन नहीं कर सकते, उनको क्या करना है मैं उनका भी ध्यान रख के बता रहा हूँ। देखो ध्यान से समझो, मैंने आपको ये चीज़ समझा दी है कि दो तरह से करेक्शन हो सकती है, तीन साल से कम, तीन साल से ज़्यादा, ये समझ गए। तो अब आपको समझ आ गया कि भाई मेरी जो करेक्शन है वो कितने टाइम की है। अगर तीन साल से कम की है तो आपको दो डॉक्यूमेंट चाहिए, तीन साल से ज़्यादा की है तो तीन डॉक्यूमेंट चाहिए। डॉक्यूमेंट समझ गए। अब फॉर्म कहाँ से मिलेगा, तो जो फॉर्म होता है इसे जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म कहते हैं। ये जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म जो है ये कंपनी के लेटर हेड पे चाहिए, आप अपने मन से नहीं बना सकते, लेटर हेड पे कंपनी के बनेगा। और कंपनी के लेटर हेड पे बनने के बाद भरा कैसे जाएगा ध्यान से समझना। मान लो कि मैं भर रहा हूँ, मैं भर रहा हूँ, मैं अपना नाम लिखूंगा, मैंने नाम लिख दिया, मैंने uan में अपना uan लिख दिया, मैंने अपना pf का मेंबर आईडी लिख दिया, आधार कार्ड नंबर लिख दिया, उसके बाद यहाँ कंपनी का नाम लिखा जाएगा। उसके बाद मैं नीचे आऊँगा, नीचे आने पे मेरे को नज़र आ रहा है कि यहाँ मेरे से डिटेल मांग रहा है, तो जो जो आपकी सही वाली डिटेल है वो आप डालोगे, आधार नंबर डाल दोगे, नाम डाल दोगे, date of birth जो सही date of birth है वो डालोगे। अगर गलत date of birth आपको पता है, यहाँ आप गलत date of birth डालोगे। अब ऐसा हो सकता है कि एक आदमी का नाम भी गलत हो और उसका date of birth भी गलत हो और उसका फादर नेम भी गलत हो। तो अगर इस तरह की स्थिति होती है तो उस केस में आपको हर चीज़ के लिए अदर अदर डॉक्यूमेंट लगेंगे। जैसे कि आपने अभी देखा कि यहाँ पे हमने जो SOP देखा था, इसके अंदर हमने देखा था कि भाई जो हमारी date of birth में अंतर है उसके लिए क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे। वहीं पे अगर हम देखते हैं कि भाई इसका तो नाम भी गलत है, तो नाम भी गलत है तो उसमें हमें और डॉक्यूमेंट चाहिए। तो और डॉक्यूमेंट आप देख लो भाई, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, पासपोर्ट तो है ही, आधार कार्ड आपके नाम प्रूफ के लिए चल सकता है, ठीक है। यहाँ पे राशन कार्ड भी दे रखा है, वोटर आईडी भी दे रखा है। इस तरह से भाई समझ के चलना कि अगर नाम भी गलत है, date of birth भी गलत है, फादर नेम भी गलत है, तो आपको उसी हिसाब से ज़्यादा ज़्यादा डॉक्यूमेंट अरेंज करने पड़ेंगे। बाकी आपके लिए फॉर्मेट जो है वो यही वाला रहेगा कि इस जगह पे आप जो ये फॉर्मेट है इसी एक ही फॉर्मेट के अंदर आपका हो जाएगा। मान लो कि आपने ये देखा भाई मेरा तो नाम गलत है, तो यहाँ इनकरेक्ट नाम लिख दो, करेक्ट नाम लिख दो, date of birth गलत है इनकरेक्ट लिख दो, करेक्ट लिख दो, ठीक है। उसके बाद आपने समझा कि भाई मेरा फादर नेम गलत है, फादर नेम आप यहाँ पे ऐसे करेक्ट और इनकरेक्ट लिख दो, ठीक है। इस तरह से आपको ये भर लेना है। फिर नीचे क्या करोगे मैं आपको पूरा कंप्लीट बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ गए आई। अब ऊपर जो आई लिखा था आपने वो था, ऊपर आई किसका था, ऊपर आई मेंबर का था, यहाँ वाला आई किसका है, यहाँ वाला आई कंपनी का है, ठीक है। कंपनी का मालिक अपना नाम लिखेगा, अपने पिता का नाम लिखेगा।
यहाँ पे वो लिखेगा कि वो क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपके लगा रहा है। अब मान लो आपने उसे पाँच डॉक्यूमेंट दे दिए अलग-अलग रिक्वायरमेंट के हिसाब से, आधार, पैन, ठीक है, बैंक की स्टेटमेंट दे दी, जो बैंक की पासबुक है उस पर मोहर लगा के आपने दे दी, और जो जो डॉक्यूमेंट आपने दिए हैं वो सभी डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी और उसके ऊपर मोहर और उसके ऊपर कंपनी वाले के साइन प्लस आपके साइन, ये सारे डॉक्यूमेंट उसको यहाँ पे लिखने हैं कि भाई मैं ये ये कागज़ दे रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया हमारा पेज नंबर एक। पेज नंबर दो के अंदर हमने यहाँ पे देखा, यहाँ पे हम मेंबर का नाम लिखेंगे। मान लो मैं मेंबर हूँ, मैंने अपना नाम लिखा, मेरा नाम आ गया यहाँ पे, उसके बाद कंपनी का नाम आ गया। मान लो अंबानी है, अंबानी जो कंपनी का मालिक है वो साइन कर रहा है, तो यहाँ मेंबर का नाम, यहाँ कंपनी का नाम, उसके बाद मेंबर वाला मोहर लगा के साइन करेगा और मैं अपने नॉर्मल साइन करूँगा। ये डॉक्यूमेंट आपका बन जाएगा। उसके बाद ये आपको पीएफ ऑफिस में जाके जमा करना है। अगर मान लो कि कंपनी बंद है, उस केस में क्या होगा, उस केस में आपको पेज नंबर दो नहीं भर के आपको ये वाला भरना होगा। इसके अंदर मतलब समझो, मैं वापस से एक बार बता देता हूँ। मान लो कंपनी बंद है, कंपनी बंद है ना, तो ये पहला पेज तो भरा जाएगा। इस जगह पे जहाँ पे कंपनी वाला डिटेल भरेगा वहाँ पे कंपनी वाले के कंपनी वाले का कोई नाम नहीं आएगा। यहाँ आप अपने डॉक्यूमेंट लिख देना। उसके बाद आप ये थर्ड नंबर पेज पे आ जाना। थर्ड नंबर पेज पे यहाँ पे मान लो कौन कौन है, कौन कौन होता है, मैंने जो मेरे को ध्यान है एमएलए है, एमपी है, ठीक है, उसके बाद जो गेस्टेड ऑफिसर होते हैं वो है, इन सभी लोगों के ये चीज़ें चलती हैं। यहाँ पे वो अपना नाम लिखेगा, यहाँ पे अपना पोस्ट लिखेगा कि भाई मैं एमपी है, एमएलए है, विधायक है, निगम पार्षद है, ये सब अपनी पोस्ट लिखेगा, अपना घर का एड्रेस लिखेगा और उसके बाद आपका नाम लिखेगा। मान लो मेरा नाम सागर है, ये लिखेगा और फिर यहाँ पे अपना अथॉरिटी मतलब मोहर जो है, मोहर वोहर लगा देगा और जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देख के वो आपके डॉक्यूमेंट पे मोहर लगा देगा और आपको दे देगा। ये चीज़ें आपको जाके जमा करनी होंगी पीएफ ऑफिस में। मान लो आपका पीएफ ऑफिस जो है वो गुजरात में है, गुजरात के बड़ौदा में है, तो आपको बड़ौदा में जमा करना पड़ेगा। अगर मान लो आप वहाँ नहीं रहते हो, आप कोरियर कर दो, ठीक है। जब कोरियर करोगे तो उसकी एक कॉपी अपने पास पूरा सेट बना के रख लेना, ओके। और अगर आपको ऐसा लगे कि भाई मेरे मैंने डॉक्यूमेंट सही बना लिए, सही मेरे को पता कैसे चलेगा, तो आपके पास दो ऑप्शन है। या तो आप फ्री वाला ऑप्शन चूज़ कीजिए जिसमें आप कंपनी से कांटेक्ट कीजिए, कंपनी को कोरियर करके भेज दीजिए, अपने साइन सारे कर दीजिए और इसके साथ में आपकी कंपनी फॉर्म वगैरह चेक करके कंपनी वाले जाके सबमिट कर देंगे। दूसरा ऑप्शन है कि आप खुद वहाँ कंपनी में चले जाइए, वहाँ जाके लेटर वेटर खुद से साइन करवा के खुद से जाके जमा कीजिए, ठीक है। और अगर आपको मुझसे कंसल्टेशन की ज़रूरत हो तो क्योंकि मेरा पर्सनल टाइम लगेगा तो मैं यहाँ पे ऐसा मेरे पास कोई पावर नहीं है कि मैं यहाँ पे आपका घर बैठे बैठे जादू से छड़ी घुमाई और आपका करेक्शन कर दिया, ऐसे मेरे पास ताकत नहीं है। अगर किसी के पास ऐसी ताकत है तो उससे काम मत करवाना। 99.99% वो फ्रॉड ही है जो आपको इस तरह से दावा करता है कि हम आपकी करेक्शन करा देंगे।
बस इतना हो सकता है कि कोई इतना कर सकता है कि आपसे सही डॉक्यूमेंट अरेंज करके उसके बाद pf ऑफिस में जाके जमा कर दे। अगर सही डॉक्यूमेंट अरेंज करने हैं तो वो आप खुद भी कर सकते हैं, आप खुद से भी अपना ही काम कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दी है कि अगर date of birth correction की बात आती है तो आपको क्या-क्या करना होता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने होते हैं। आशा करूँगा ये जो वीडियो आपको बताई है बहुत मेहनत से बनाई है। आप समझ के देखो कि मैं नॉन स्टॉप बोले जा रहा हूँ ना, रुक तो नहीं रहा हूँ ना। तो ये आपको मेहनत अगर समझ आई हो आप कमेंट में बताइए आपको ये मेहनत कैसी लगी है, क्या मैंने कुछ चीज़ें छोड़ दी हैं ये भी आप कमेंट में बता सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में जिसमें हम फादर नेम करेक्शन कैसे होता है वो बताएंगे। ठीक।